स्वागत है दोस्तों आपका हमारे YouTube channel invest adda में। दोस्तों लाखों रुपए हमारे पास निवेश करने के लिए नहीं होते हैं। अगर हम जॉब करते हैं और हमारी इनकम तीस चालीस हज़ार रुपये है या फिर पंद्रह सोलह हज़ार रुपये हम महीने पर कमाते हैं कोई बिजनेस करके या फिर जॉब करके, लेकिन उसके साथ साथ हम कभी भी सेविंग नहीं कर पाते हैं। लेकिन हमारे ख्वाब ज़रूर होते हैं कि हमें भी एक बड़ा फंड बनाना है जिससे हमारे फ्यूचर के जितने भी टारगेट हैं उन्हें हम पूरा कर पाएँ। लेकिन दोस्तों उसके लिए आपको अभी से एक निवेश प्लान करने की ज़रूरत है, क्योंकि अगर आप सोचते रहेंगे या फिर लगातार अगर आप जॉब करते रहेंगे या फिर कोई काम करते रहेंगे तो तब भी आप एक बड़ा फंड नहीं बना पाएंगे, क्योंकि जितने भी पैसे आपके पास आते हैं महीने पर वो खर्च हो जाते हैं। अगर आप घर में सेविंग करने का प्लान बनाएंगे तो आपके पास कभी भी एक बड़ा फंड नहीं हो पाएगा, क्योंकि जब भी आपको कोई छोटी सी ज़रूरत होगी पैसों की तो आप उस पैसे को खर्च कर देंगे। लेकिन दोस्तों निवेश करने के बारे में बहुत कम लोग सोचते हैं, लेकिन जो भी लोग सोचते हैं निवेश करने के बारे में वही एक बड़ा फंड बना पाते हैं। और दोस्तों इस चीज़ का एग्जाम्पल आप पिछले दस साल में देख सकते हैं। जिन लोगों ने एक निवेश प्लान किया और Mutual Funds के अंदर पैसे को निवेश किया तो पिछले दस साल में उन्होंने एक बड़ा फंड भी बनाया है। अभी भी देर नहीं हुई है। अगर आप अभी भी जागते हैं और एक निवेश प्लान करते हैं, हम लाखों या फिर हज़ारों रुपए की बात नहीं कर रहे, लेकिन अगर आप मंथली बेसिस पर पाँच सौ बीस रुपये का निवेश करते हैं दोस्तों महीने पर ये पैसे बचाना कोई ज़्यादा मुश्किल काम नहीं है। लेकिन इस पाँच सौ बीस रुपये से ही अगर आप निवेश करते रहते हैं तब भी आप एक बड़ा फंड बना सकते हैं, चार से साढ़े चार करोड़ रुपए का फंड। क्योंकि दोस्तों Mutual Fund प्लान के अंदर आपके पैसे पर कंपाउंड रिटर्न मिलता है, जिससे लगातार पैसे निवेश करते रहने से आपके पैसे की वैल्यू बढ़ जाती है। और SIP में निवेश करने से एक और बेनिफिट ये मिलता है कि यहाँ पर जब करेक्शन के टाइम Mutual Funds के अंदर एनएवी का प्राइस कम होता है तब यहाँ पर आपको कम प्राइस के हिसाब से भी यूनिट प्लॉट की जाती हैं। लेकिन अगर आप SIP शुरू कर रहे हैं तो इस कम पैसे पर आप रिस्क ले सकते हैं, और अगर आप रिस्क लेते हैं तो आपके पास बहुत सारे ऐसे प्लान मौजूद हैं जो भी जल्दी में स्टार्ट हुए हैं और इन प्लान के अंदर पोटेंशियल ग्रोथ काफ़ी ज़्यादा है, क्योंकि यहाँ पर अगर आप पैसा निवेश करते हैं कम भी तो मंथली बेसिस पर निवेश करते रहने से आप एक बड़ा फंड बना सकते हैं। दोस्तों आज हम आपके लिए टाटा का एक ऐसा ही फंड लेकर आए हैं जिसमें पाँच सौ बीस रुपये मंथली निवेश करते रहने से आप चार करोड़ रुपए से ज़्यादा का फंड बना सकते हैं। सबसे पहले हम जिस प्लान की बात करने वाले हैं ये प्लान है Tata Nifty mid cap one hundred fifty momentum fifty index fund direct plan growth. यानी कि यहाँ पर दोस्तों ये जो प्लान है इसका पैसा मिड कैप इंडेक्स के अंदर जो एक सौ पचास स्टॉक हैं उनमें से सिर्फ बेहतरीन पचास स्टॉकों में पैसे को निवेश किया गया है। दोस्तों ये फंड ज़्यादा पुराना नहीं है, लेकिन जब से ये फंड स्टार्ट हुआ है तब से लेकर अगर हम अब तक की बात कर लें तो फंड ने थर्टी सेवन परसेंट से ज़्यादा रिटर्न दिया है। और दोस्तों ये एनुअल रिटर्न है, लेकिन लास्ट वन ईयर में फंड का रिटर्न सिक्सटी एट परसेंट जबकि सिक्स मंथ में फंड ने ट्वेंटी एट परसेंट से ज़्यादा का रिटर्न दिया है।
लेकिन दोस्तों इस प्लान के अंदर आपको यहाँ पर 37% रिटर्न नहीं मिलता, क्योंकि आमतौर पर Mutual Funds में इतना रिटर्न नहीं मिल पाता है। यहाँ पर आपको इससे बहुत कम यानी कि सिर्फ 25% का रिटर्न मिलता है और आपके पास ज़्यादा पैसे नहीं है, 520 रुपये महीना आप निवेश करते हैं। अगर आप स्टार्टिंग यहाँ पर 5 साल के लिए लगातार 520 रुपये निवेश करेंगे तो कुल आपका निवेश होगा इकतीस हज़ार दो सौ रुपये का। लेकिन आप जानते हैं कि इस पैसे की वैल्यू 5 साल में बढ़कर होगी बासठ हज़ार तीन सौ उन्नीस रुपये और इसमें एस्टिमेटेड रिटर्न आपको मिलेगा इकतीस हज़ार एक सौ उन्नीस रुपये। दोस्तों अभी कोई ज़्यादा बड़ा अमाउंट नहीं है, लेकिन अगर आप इस पैसे को निवेश करेंगे 10 साल के लिए तो यहाँ पर बासठ हज़ार चार सौ रुपये की जो वैल्यू होगी ये अब बढ़कर होगी दो लाख सतहत्तर हज़ार, यानी कि पाँच सौ बीस रुपये महीना से आप पैसा निवेश करते रहेंगे तो इस पर रिटर्न आपको करीब दो लाख चौदह हज़ार का मिल जाएगा। लेकिन अगर आप दोस्तों 15 साल तक पैसे को निवेश करेंगे पाँच सौ बीस रुपये महीना तो आप कुल तिरानवे हज़ार छः सौ रुपये का तो निवेश करेंगे, लेकिन इसमें टोटल वैल्यू आपके पैसे की अब होगी दस लाख सत्रह हज़ार और इसमें रिटर्न भी होगा नौ लाख तेईस हज़ार। लेकिन 20 साल में अब आपके पैसे की वैल्यू कई गुना बढ़ जाएगी, क्योंकि पाँच सौ बीस रुपये महीना निवेश करते रहने से आपका तो निवेश यहाँ पर होगा एक लाख चौबीस हज़ार का, लेकिन टोटल वैल्यू आपके पास होगी पैंतीस लाख छियासठ हज़ार और रिटर्न होगा चौंतीस लाख इकतालीस हज़ार। लेकिन दोस्तों 25 साल में अब आपके पास होगा काफ़ी बड़ा फंड, क्योंकि यहाँ पर पाँच सौ बीस रुपये महीना निवेश करते रहने से एक लाख छप्पन हज़ार का आप निवेश करके एक करोड़ तेईस लाख रुपए का फंड बना सकते हैं और इसमें एक करोड़ इक्कीस लाख का रिटर्न होगा। लेकिन हमने बात की थी 4 करोड़ रुपए फंड की, तो दोस्तों यहाँ पर अगर आप 30 साल तक पाँच सौ बीस रुपये महीना निवेश करते हैं तो कुल निवेश होगा एक लाख सतासी हज़ार दो सौ रुपये का, लेकिन इससे आपके पास होंगे चार करोड़ छब्बीस लाख रुपए और रिटर्न होगा चार करोड़ चौबीस लाख रुपए का। यानी कि यहाँ पर अगर आप कम पैसे यानी पाँच सौ बीस रुपये महीना भी निवेश करते हैं तो उससे भी आप एक बड़ा फंड बना सकते हैं। लेकिन दोस्तों यहाँ पर हमने इस प्लान की बात की है तो साथ के साथ इस प्लान की कुछ इंपॉर्टेंट डिटेल्स भी हमें चेक करनी चाहिए। इसमें सबसे पहले हम ये देखते हैं कि मिड कैप इंडेक्स के अंदर 150 स्टॉकों में से कौन से 50 स्टॉकों को यहाँ पर पिक किया गया है जिसमें पोर्टफोलियो का पैसा निवेश किया गया है। तो यहाँ पर स्टॉक हैं 50। इनमें टॉप होल्डिंग की अगर बात करें तो Lupin, Aurobindo pharma, power finance corporation, Bharat heavy electricals, Jindal stainless steel, IRCTC, Polycab India. यानी कि दोस्तों ये ऐसे स्टॉक हैं जिनके अंदर पोटेंशियल ग्रोथ भी ज़्यादा है। मिड कैप कैटेगरी के स्टॉक होने की वजह से इनके अंदर आपको एक अच्छी ग्रोथ मिल सकती है, जिससे आपके Mutual Funds प्लान पर इसका काफ़ी बेनिफिट आपको मिलेगा।
जबकि अगर हम फंड के एनएवी के प्राइस की बात करते हैं, और दोस्तों जब ये एनएफओ आया था तो इसके एनएवी का प्राइस दस रुपये था डेढ़ दो साल पहले, लेकिन अभी एनएवी का प्राइस है सोलह रुपये बीस पैसे। यानी कि एसआईपी के थ्रू आप जो पैसा निवेश करेंगे तो मंथली बेसिस पर इसी प्राइस के हिसाब से आपको यूनिट अलॉट की जाएंगी, जो भी उस वक्त करंट एनएवी का प्राइस होगा। फंड के अंदर अगर हम ईयूएम की बात करें तो 215 करोड़ रुपए है। मिनिमम अगर आप चाहें 520 रुपये भी आपके पास नहीं है तो आप मिनिमम 150 से एसआईपी स्टार्ट कर सकते हैं। लेकिन बाद में अगर आप इसे बढ़ाना चाहते हैं तो टॉपअप ऑप्शन से बाद में भी आप इसे बढ़ा सकते हैं। लेकिन दोस्तों यहाँ पर अगर बात की जाए सेक्टर वाइज तो यहाँ पर जो भी पैसा है वो अलग-अलग सेक्टरों के अंदर निवेश किया गया है। इसमें सबसे ज़्यादा पैसा health care, financial sector, capital goods और कंस्ट्रक्शन, मेटल माइनिंग और केमिकल सेक्टर में निवेश किया गया है। यानी कि पोर्टफोलियो को काफ़ी अच्छे से मैनेज किया गया है, जिससे फंड ने लगातार रिटर्न काफ़ी अच्छा दिया है। लेकिन दोस्तों अगर हम बात करते हैं फंड के एक्सपेंस रेशियो की, तो दोस्तों ये इंडेक्स फंड है तो यहाँ पर इसका एक्सपेंस रेशियो भी काफ़ी कम है, 0.31% का, यानी कि फंड ने कम खर्चे के साथ भी रिटर्न काफ़ी अच्छा दिया है। लेकिन आप जो पैसा निवेश करते हैं उसे 90 दिन से पहले निकालते हैं तो आपको 0.25% का एग्जिट लोड चार्ज देना होता है। लेकिन Mutual Fund में अगर आप लंबे टाइम में पैसा निवेश करते हैं लेकिन एक साल के बाद 1 लाख से ज़्यादा अगर आपको प्रॉफिट हो जाएगा और आप अपने पैसे को निकालते हैं तो आपको 10% एल टी सी जी टैक्स देना होगा। फंड मैनेजमेंट की बात करें तो शैलेश जैन 2022 से इस फंड को मैनेज कर रहे हैं। लेकिन दोस्तों अगर हम बात करते हैं टाटा Mutual Fund हाउस की, तो टोटल एसेट के हिसाब से फंड हाउस की रैंक 14 नंबर पर है। 1995 में ये फंड हाउस स्टार्ट हुआ था और 1,36,000 करोड़ रुपए से ज़्यादा फंड का यूएम है। तो दोस्तों Mutual Fund प्लान के अंदर अगर आप एसआईपी के थ्रू भी मंथली बेसिस पर थोड़े-थोड़े पैसे निवेश करते हैं तो इससे भी आप एक बड़ा फंड बना सकते हैं। ये वीडियो आपके एजुकेशन पर्पज़ के लिए है। अगर आपका वीडियो से रिलेटेड कोई क्वेश्चन होता है तो आप ज़रूर बताइए। अपने फ्रेंड्स के साथ वीडियो को शेयर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। धन्यवाद।